अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Hot chocolate की रेसिपी जो कि हम बनाएंगे Self Stirring mug के अंदर। वो भी आपको यूज़ करना सिखाऊंगी। अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर दें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है 1 cup of hot milk, half cup of water, ये भी गर्म लिया है मैंने hot water, 1 teaspoon cocoa powder, 1 teaspoon sugar. यहाँ पर मैंने 2 टेबलस्पून ग्रेटेड चॉकलेट ले ली है। ये डार्क चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट मिक्स है, इनको ग्रेट कर लिया। गर्मी बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से मिल्क चॉकलेट जल्दी मेल्ट हो जाती है, तो वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। इनको मैंने ग्रेट कर लिया था अच्छी तरह से। ये वाटर भी गर्म लिया है। इसके अंदर हम सबसे पहले सिरप बनाएंगे, गोल्डन सिरप। सबसे पहले कोको पाउडर डाल देंगे इसके अंदर और मिक्स कर लेंगे इसको अच्छी तरह से। समटाइम्स लोग मिल्क के अंदर डायरेक्ट ऐड कर देते हैं कोको पाउडर और शुगर, तो मैं उस तरीके से नहीं बनाऊंगी। हम पहले गोल्डन सिरप बनाएंगे, ये सबसे बेस्ट तरीका होता है, इससे कच्चा फ्लेवर नहीं आता। अब शुगर डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने मग यूज़ करना है तो उसके अंदर ऑटोमेटिकली शुगर मिक्स हो जाएगी। वैसे वाटर हॉट है तो ये जल्दी मिक्स हो जाती है। मैकडॉनल्ड्स से हम इतना महंगा लेकर Hot chocolate लेकर पीते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा घर पर बना सकते हैं आप। अब ये मिक्स हो गया है। अब हम Self Stirring mug ले लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं, आप ब्लेंडर यूज़ कर लें। ब्लेंडर भी नहीं है तो आप हाथों से मिक्स कर लें। ये आप देखें इस तरह से इसका जब हम बटन प्रेस करते हैं तो ये रोटेट करता है, इसके अंदर जो फ़ैन है। अब हम इसके अंदर मिल्क डाल देंगे। वार्म मिल्क लिया था हमने। अब साथ ही इसके अंदर हम जो ग्रेटेड चॉकलेट थी वो ऐड कर देंगे। आप चाहें तो चॉकलेट की क्वांटिटी इंक्रीज़ कर सकते हैं, जितनी ज़्यादा आप डालेंगे उतना अच्छा बनेगा आपका Hot chocolate. अगर आपको मिल्क चॉकलेट पसंद है तो आप सिर्फ वो ले लें, अगर आपको डार्क चॉकलेट पसंद है तो आप सिर्फ वो ले लें। जो आपको पसंद है आप वो ले लें। मैं दोनों को मिक्स करके यहाँ पर ले रही हूँ। 2 to 3 tablespoon मैंने ग्रेटेड चॉकलेट ली है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे मग के अंदर। 2 मिनट्स में ये रेडी हो जाती है। ये बाहर से इतनी एक्सपेंसिव मिलती है और घर में आपको बहुत इजीली आप बना सकते हैं। ये मिक्स हो गया है। अब इसके अंदर जो हमने अपना गोल्डन सिरप बनाया था कोको पाउडर से, वो डाल देंगे।
और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि ये थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। हमने पानी चूँकि ज़्यादा नहीं लिया तो इस वजह से इसके अंदर थिकनिंग हो गई है। कोको पाउडर भी मिक्स हो गया है। ये आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका टेक्सचर हो गया है, कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो गई है। अभी भी हॉट ही है। मिल्क आपने फुल वार्म लेना है। आप चाहें तो इसके अंदर भी पी सकते हैं। आप इसको अपनी यूनिवर्सिटी, कॉलेज साथ लेकर जा सकते हैं क्योंकि ये थर्मोस मटेरियल है Self Stirring mug का। और चाहे तो आप इसको कप या ग्लास में सर्व कर सकते हैं। इस तरह से आप देखें, इसका जब कैप बंद कर देते हैं तो ये इसके अंदर होल है जिससे आप पी सकते हैं या स्ट्रॉ लगा सकते हैं। तो बहुत फीजिबल रहता है, आप इजीली इसको अपनी वैन में यूनिवर्सिटी लेके जा सकते हैं। फ़िलहाल मैं इसको ग्लास में सर्व करूँगी। अगर आप कप के अंदर डालेंगे तो आप क्रीम ऐड ना करिएगा, क्योंकि अगर आप क्रीम ऐड करेंगे तो वो हॉट मिल्क होने की वजह से वो मेल्ट हो जाती है। अगर आप फ्रेश सर्व करने लगे हैं तब आप क्रीम डालें इसके अंदर। यहाँ पर थोड़ी सी मैं व्हिप क्रीम डाल रही हूँ, 1 to 2 table spoon. जिस तरह भी डालने कोई मसला नहीं, क्योंकि उसने मेल्ट हो जाना है 1 मिनट के अंदर अंदर, क्योंकि मिल्क हॉट है। ऊपर आप थोड़ी सी चॉकलेट डेकोरेट कर दें और हमारी ये रेसिपी रेडी है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो लाजमी Subscribe कर दें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर करें, अगर अच्छी ना भी लगे तो भी शेयर कर दें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।